नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। सरकार की रोजगार विरोधी नीति के खिलाफ जो छात्र आंदोलन हुआ है, देशव्यापी आंदोलन हुआ है और राष्ट्रव्यापी आंदोलन हुआ है, चाहे वो 5 सितंबर की बात हो, चाहे वो 9 सितंबर की बात हो, चाहे वो 17 सितंबर की बात हो, लाइक डिसलाइक से ये अभियान शुरू हुआ था। उसके बाद में ताली थाली बजी और उसके बाद में कैंडल हुआ और इसके बाद में जो अलग-अलग चौराहों पर विद्यार्थी सड़क पर आ गए। इससे सरकार की छवि बहुत खराब हुई और सरकार अपनी छवि सुधारने के लिए भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने जा रही। फिलहाल तो अभी घोषणा की गई है, कुछ देखा नहीं गया है। सरकार इस समय लगातार घोषणाओं पर घोषणा करती चली जा रही है भर्तियों के संबंध में। ये वही सरकार है जो छात्र आंदोलन के बारे में, ट्विटर अभियान के बारे में, परिणाम के बारे में कभी भी अपनी जुबान से कुछ भी नहीं बोलती थी। हालाँकि कुछ फैसले विद्यार्थियों के विरोध में भी सरकार ले रही है जल्दबाजी में, खासतौर से इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों की जो शिक्षक भर्ती होने जा रही उसकी बात करेंगे। इकसठ, इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर शिक्षक भर्ती होगी। मुख्यमंत्री ने घोषणा की है कि एक सप्ताह के अंदर विद्यार्थियों को जो है नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा, लेकिन विद्यार्थी इसका विरोध कर रहे हैं। विद्यार्थियों को कई तरीके से अभी दुविधा है, चिंता है कि जिन विद्यार्थियों का सिलेक्शन पहले हो जाएगा वो वरीयता में आ जाएँगे और आरक्षण किस तरीके से लागू होगा इसके बारे में विद्यार्थी चिंतित हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट में अगर कोई बदलाव आता है आर्डर, पहली बात तो बदलाव आने के बहुत कम चांसेस है, मैं स्पष्ट कर दूँ, और अगर कोई बदलाव आता है तब ये भर्ती फिर से फंस सकती है। तो विद्यार्थियों का ये कहना है कि सड़सठ हज़ार पदों पर इकट्ठा शिक्षक भर्ती होनी चाहिए। जिस तरीके से लिस्ट जारी की गई थी उसी तरीके से भर्ती हो, थोड़ा सा सरकार को और इंतजार करना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट का। हालाँकि बीए लीगल टीम के कुछ विद्यार्थी सचिव से मिलने गए थे बेसिक शिक्षा के, और उन्होंने ये बात स्पष्ट की थी कि जो लिस्ट जारी हुई थी सेम उसी तरीके से जिन विद्यार्थियों को जो जिला मिला था उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं होगी और ज्यों का त्यों जो ऊपर के विद्यार्थी हैं इकतीस हज़ार उनको नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। यानी कि उसमें से ज़्यादातर जो विद्यार्थी होंगे वो जनरल कैटेगरी में ही होंगे, चाहे वो ओबीसी के विद्यार्थी हो, ओवरलैप किया हो या ना किया हो, या एससी के विद्यार्थी हो या कोई अन्य वर्ग के विद्यार्थी हो। जो टॉपर है इकतीस हज़ार उस लिस्ट में सड़सठ हज़ार समथिंग की कुछ लिस्ट थी, तो उनको सीधे सीधे ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा। और जो आरक्षण का जो फेरबदल है इकतीस हज़ार शिक्षक भर्ती में अलग से आरक्षण नहीं होगा। और उसके बाद में जो आरक्षण, जो आरक्षित वर्ग के विद्यार्थी होते हैं वो ज़्यादातर नीचे मेरिट कम होती है और उन विद्यार्थियों को जो सेकेंड भर्ती होगी सैंतीस हज़ार पदों की जो शिक्षा मित्रों के लिए रोक के रखा है सुप्रीम कोर्ट ने, उस पदों पर बाद में वो सेकेंड भर्ती होगी। और हालाँकि ये कोई ऑफिशियल बयान नहीं था और वहीं पर कुछ अधिकारियों के दूसरे बयान आ रहे हैं कि जो इकतीस हज़ार शिक्षक भर्ती है, इसको एक अलग से भर्ती माना जाएगा और उसमें आरक्षण लगा करके जनरल की पचास परसेंट और सत्ताईस परसेंट, इक्कीस परसेंट इस तरीके से दिया जाएगा। लेकिन वो ऐसा विधि संगत नहीं लगता है कि इस तरीके से हो पाएगा और इस तरीके से हो सकता है जिस तरीके से सचिव ने बताया बेसिक शिक्षा के कि जो इकतीस हज़ार के जो टॉप के जो पद हैं वो पहले भर दिए जाएँगे, उसके बाद में जब सेकेंड भर्ती होगी तो उसके बाद में उनको भरा जाएगा। हालाँकि पूरी बात की जो जानकारी है वो एक या दो दिन में स्पष्ट हो जाएगी, ये जब लिस्ट जारी होगी तभी मालूम हो पाएगी। और इसी पेच की वजह से, इसी विवाद की वजह से अभी तक लिस्ट जारी नहीं हुई। हालाँकि काम जारी है, जानकारी ये मिली है कि आज और कल भले ही ऑफिस बंद हो लेकिन खुले रहेंगे, काम होता रहेगा। और ये जो लिस्ट है इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों की, ये बहुत ही जल्द जारी होने वाली है। हो सकता है कल ही जारी हो जाए या परसों जारी, जारी हो जाए। और इतना तय है कि सरकार ने अपना पूरा मूड बना लिया है कि इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर शिक्षक भर्ती होगी और नियुक्ति पत्र विद्यार्थियों को दे दिया जाएगा। अब बात करते हैं सरकार की एक और घोषणा की। सरकार ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में होगी रिक्त पदों पर भर्ती और जो सबसे पहले भर्ती होने वाली है वो स्वास्थ्य मंत्रालय में, स्वास्थ्य विभाग में भर्ती होगी और राजस्व विभाग में भर्ती होगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हों या नए मित्र हों जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके के अपडेट्स मिलती रहें। और जो मित्र पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करेंगे मैं उतने अधिक वीडियो आप लोगों को दूंगा। और मेरा काम है आप लोगों को ऑथेंटिक और सही जानकारी देना और आपका काम है वीडियो को लाइक और शेयर करना। तो हम लोग बात कर रहे थे कि उत्तर प्रदेश में आएंगी नौकरियों की बहार, जल्द होगी पैंतीस हज़ार पदों पर भर्ती। ये आप लोगों के जो छात्र आंदोलन हुआ है और ये जो आप लोगों की एकजुटता है केवल उसका परिणाम है कि केंद्र सरकार के जितने भी भर्ती बोर्ड हैं, राज्य सरकार के जितने भी भर्ती बोर्ड हैं, लगातार विद्यार्थी जीवन संबंधित कुछ न कुछ सूचनाएं अब आने लगी हैं। लिखा सबसे ज़्यादा भर्ती परिवार कल्याण और राजस्व विभाग में होने का अनुमान जताया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक सरकार के 117 विभागों ने खाली पदों की सूची शासन को भेजना शुरू कर दिया है। और ये आज ही की न्यूज है, देख सकते हैं, लिखा 25 सितंबर 2020 और नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश में युवाओं के लिए जल्दी ही नौकरियों के बाहर आने वाली है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेश के बाद सभी विभागों ने खाली पदों की सूची बनाकर शासन को भेजना शुरू कर दिया है। कुछ दिनों पहले सीएम योगी ने अफसरों के साथ बैठक में तीन महीने में सभी खाली पदों पर भर्ती करने और छह महीने के अंदर नियुक्ति पत्र देने का आदेश दिया था, जिसके बाद सभी विभाग सक्रिय हो गए हैं। बताया जा रहा है कि योगी आदित्यनाथ खुद ही पूरे मामले की निगरानी कर रहे हैं। पैंतीस हजार पदों पर होगी भर्ती। योगी सरकार जल्द ही अलग अलग विभागों में पैंतीस हजार पदों पर भर्ती निकाल सकती है। सबसे ज्यादा भर्ती परिवार कल्याण और राजस्व विभाग में होने का अनुमान जताया जा रहा है और सूत्रों के मुताबिक सरकार के 117 विभागों ने खाली पदों की सूची शासन को भेजना शुरू कर दिया है। किस विभाग में कितनी भर्ती होगी इसके बारे में भी लिखा है।
लिखा है कि राजस्व परिषद विभाग ने सात हज़ार खाली पदों पर भर्ती के प्रस्ताव प्रस्ताव, यानी कि इसमें ज़्यादातर जो पद हैं वह राजस्व लेखपाल के हैं। और लिखा है कि फिर वहीं परिवार कल्याण विभाग ने 9,222 पदों पर भर्ती के प्रस्ताव भेज दिया है। बाल विकास पुष्टाहार विभाग में तीन हज़ार चार सौ उनचास पदों पर भर्ती की तैयारी है। वहीं पर शिक्षक भर्ती के बारे में भी लिखा हुआ है कि बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती के पहले चरण में नवचयनित इकतीस हजार छह सौ इकसठ अभ्यर्थियों को जल्द नियुक्ति मिल जाएगी। प्रदेश सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के तहत कुल पदों में से शिक्षा मित्रों के लिए सैंतीस हजार तीन सौ उनतालीस पद छोड़ते हुए शेष इकतीस हजार छह सौ इकसठ पदों पर नियुक्ति का आदेश जारी कर दिया। तो दोस्तों, दबाव बना रहना चाहिए, दबाव बना रहना चाहिए। आप लोग तब तक बात को नहीं माने जब तक विज्ञापन जारी ना हो जाए, चाहे वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की भर्ती का विज्ञापन हो, चाहे वो राजस्व लेखपाल की भर्ती का विज्ञापन हो, चाहे वो यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी भर्ती का विज्ञापन हो। फिल फिलहाल विद्यार्थी रुकने वाले नहीं हैं। दो अक्टूबर को ये विद्यार्थी फिर से एक रोजगार अधिकार दिवस मनाने जा रहे हैं गांधी जयंती के अवसर पर। 28 सितंबर को भी माध्यमिक में धरना होगा, दो तारीख को भी धरना प्रदर्शन होगा। कल भी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में धरना होने जा रहा है नई भर्ती के विज्ञापन के लिए और वेटिंग लिस्ट जारी करने के लिए। धरना प्रदर्शन और हल्ला बोल अभियान तब तक जारी रहेगा जब तक सरकार अपनी रोजगार जो नीति है उस पर बदलाव नहीं लाती है। जब तक जो भर्तियां हैं वो टाइम से आना शुरू नहीं हो जाएंगी, भर्तियों के परिणाम टाइम से आना शुरू नहीं होंगे, वेटिंग लिस्ट इत्यादि जारी नहीं होगी, तब तक विद्यार्थी एकजुट रहेंगे और विद्यार्थी संगठित रहेंगे। इसके बाद में अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। जो ये जो फोटो आप देख रहे हैं धीरेन्द्र प्रताप सिंह और उनकी टीम है, ये वही टीम है जिन्होंने एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के शेष दो विषयों के परिणाम के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी और हाईकोर्ट ने आदेश दिया था कि चार सप्ताह के अंदर हिंदी और सामाजिक विज्ञान का परिणाम जारी किया जाए। और आज ये जो मुख्य याचिकाकर्ता थे ये गए थे लोक सेवा आयोग और लोक सेवा आयोग में इन्होंने ये ज्ञापन दिया है कि जो हाईकोर्ट का आर्डर है वो आ गया है और अब हमारा जो परिणाम है वो शीघ्र से शीघ्र जारी किया जाए। ये देखिए लिखा, श्रीमान अध्यक्ष जी, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एलटी ग्रेड सामाजिक विज्ञान हिंदी का परिणाम घोषित किए जाने के संबंध में सादर अनुरोध के साथ में अवगत कराना है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज को आप जैसा ईमानदार कर्तव्यनिष्ठ अध्यक्ष मिलना हम सभी प्रतियोगी छात्रों का सौभाग्य है। जो हमें आप जैसा अध्यक्ष मिला, आयोग का अधिकांश लंबित भर्तियों को पूरा करके प्रतियोगी छात्रों के भविष्य को संवारा है। बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं और अंत में जो बात की गई है वो रिट की या याचिका के संबंध में है कि उच्च न्यायालय इलाहाबाद एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 के सामाजिक विज्ञान एवं हिंदी परीक्षा परिणाम घोषित करने के संबंध में अंतिम आदेश आ चुका है। माननीय उच्च न्यायालय के आदेश की छायाप्रति आपके सुलभ संदर्भ हेतु संलग्न की जा रही है।
माननीय न्यायालय के आदेश के अनुपालन में शीघ्र परीक्षा परिणाम घोषित करने की कृपा करें। हम प्रतियोगी छात्र आपका जीवन पर्यंत आभारी रहेंगे। धीरेन्द्र प्रताप सिंह, अरुण कुमार और सहदेव सिंह, बहुत सारे विद्यार्थी आज गए थे। बहुत सारी टीमें हैं जिन्होंने एलटी ग्रेड रिज़ल्ट के लिए काम किया, खासतौर से प्रतियोगी छात्र मोर्चा, विकी खान इत्यादि, और जिन्होंने बहुत सारे आंदोलन किए, धरना प्रदर्शन किया। उधर ये लीगल टीम जो हाई कोर्ट गई और उसके अलावा भी अनगिनत छात्र जो धरना प्रदर्शन इत्यादि में आते रहे, ट्विटर अभियान में जो विद्यार्थी शामिल रहे। तो ठीक है दोस्तों, फिलहाल ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।